Hello friends, welcome to my channel Shiwani's foods. आज मैं आपको malai kulfi बना के दिखाऊंगी, जो कि लोग गर्मियों में खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएं मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए। तो malai kulfi के लिए सबसे पहले मैं दूध ली हूँ। यह एक लीटर दूध है, तो इसे मैं अब उबालूँगी। इसे फुल फ्लेम पे मैं अभी उबाल रही हूँ। तो मैं इसे ऐसे मिलाती रहूँगी लगातार कि दूध उफन के बाहर ना आ जाए। तो इसे हमें इतना उबालना है, इतना मुझे करना है कि ये दूध वन फोर्थ हो जाए। इसमें हमें ज़्यादा दूध नहीं बचाना है और इसे तो ऐसे ही लगातार मिलाते रहना है कि दूध साइड में लगे ना, वरना क्या होता है कि मलाई नीचे जम जाती है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि लगातार मिलाते रहना है। देखिए दूध कम हो गया है तो इसमें मैं चीनी डालूँगी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मैं दो टेबल स्पून डाल रही हूँ क्योंकि मैं मीठा बहुत ज़्यादा नहीं खाती। तो इसे फिर मिला दे रही हूँ। थोड़ा सा मिलाने के बाद देखिए दूध एकदम कम हो चुका है, देख सकते हैं आप। तो ये वन फोर्थ मैं दूध कर दी हूँ। तो देखिए मैं फ्लेम को बंद करके, गैस को बंद करके इसे थोड़ा सा ठंडा कर दे रही हूँ। इसके बाद देखिए मैं मोल्ड ली हूँ, मैं इस तरह का मोल्ड ली हूँ। आप चाहे तो छोटे ग्लास का इस्तेमाल करके और आइसक्रीम स्टिक का इस्तेमाल करके उसे आप निकाल सकते हैं। तो मैं इसका इस्तेमाल की हूँ। तो इसमें अब मैं दूध डालूँगी। दूध हमारा थोड़ा ठंडा हो चुका है। देखिए मैं दूध पूरा एकदम डाल नहीं रही ऊपर तक, थोड़ा सा कम डाल रही हूँ। इस तरीके से मैं पूरा दूध डाल दी हूँ। एक लीटर दूध में मेरा बना है आठ आइसक्रीम बन रहा है। देखिए इस तरीके से कवर करके रख देना है। अगर आप ग्लास में कर रहे हैं तो ऊपर आप प्लास्टिक से या फिर से एल्युमिनियम फॉइल से उसको कवर कर देंगे। अब इसे मैं पूरे रात तक इसे मैं फ्रिज में रख दे रही हूँ, लगभग सात घंटा। सात घंटा हमारा हो चुका है। देखिए मैं फ्रिज से निकाल दी और देखिए मैं एक ग्लास में पानी ली हूँ, ये नॉर्मल टेम्परेचर पे है। तो मैं इस पर थोड़ी देर के लिए रख दे रही हूँ, तीस सेकेंड लगभग। इस तरीके से आप मार दीजिए या फिर आपका ग्लास रहे तो थोड़ा सा घुमा के उसे आप निकाल सकते हो, वो आसानी से निकल जाएगा। देखिए आइसक्रीम कितना अच्छा बना है। देखिए ये कुल्फ़ी, ये कुल्फ़ी खाने में भी बहुत टेस्टी है, बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। गर्मियों में आप आसानी से घर पे बना सकते हैं इसे, और बच्चे खाते हैं इसे, बड़े खाते हैं, सब इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और ये दूध का बना हुआ है तो ये काफ़ी हेल्दी भी है। देखिए इसी तरीके से बाकी भी मैं निकाल के दिखा रही हूँ आपको। देखिए कितना अच्छा बना है।
इसमें चीनी भी कम है, दूध भी है, तो बच्चे अगर इसे खाएंगे तो ये हेल्दी भी है बच्चे के लिए। तो आप इसमें चाहे तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते थे, पर मैं आपको एकदम बेसिक तरीके से सिखाई हूँ। इसके बाद मैं आपको और भी तरह के आइसक्रीम का वीडियो दिखाऊंगी बना के कि किस तरीके से बनता है, बहुत आसान तरीके से। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन दबाएं मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए।